लोकसभा चुनाव की सरगर्मियों के बीच केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह छत्तीसगढ़ के कांकेर पहुंचे। बीजेपी कार्यकर्ताओं ने हेलीपैड पर उनका जोरदार स्वागत किया। इसके बाद गृह मंत्री शाह सभा स्थल पहुंचे। इस मौके पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि मैं प्रभु श्री राम की ननिहाल आया हूं। हमने 17 जनवरी को अद्भुत दृश्य देखा। 500 सालों से टेंट में बैठे रामलला ने अपना जन्मदिन भव्य मंदिर में मनाया। उनका सूर्य तिलक हुआ। इस मंदिर के लिए कई लोग शहीद हो गए, लेकिन कांग्रेस पार्टी सालों तक रामलला के जन्म स्थल के मामले को लटकाती रही। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में भव्य मंदिर भी बन गया और रामलला मंदिर में विराजमान भी हो गए। आइए सुनाते हैं कि शाह ने और क्या कुछ कहा।
कहने आया हूं। अभी अभी कांग्रेस पार्टी को मिर्ची लगी है। मोदी जी ने उनके घोषणा पत्र में से सबकी संपत्ति का सर्वे करने का कहा है। मोदी जी ने कल कहा, क्यों करना है सर्वे को? कांग्रेस पार्टी पूरी नरेंद्र मोदी पर सवाल उठा रही है। मैं आज कांग्रेस पार्टी को पूछना चाहता हूं, आपके घोषणा पत्र में सर्वे की बात है या नहीं है? राहुल बाबा देश के नाम में स्पष्ट करे। और मनमोहन सिंह आपके प्रधानमंत्री ने कहा था, संसाधन पर पहला अधिकार माइनॉरिटी का है, आदिवासी दलित का नहीं है, आदिवासी दलित का नहीं। भाई और बहनों, देश भर के मठ मंदिर और सबकी संपत्ति पर जो नजर है, वो पैसा कहां जाना वाला है। मनमोहन सिंह को याद करो, उन्होंने कहा कि पैसा पर, रेवेन्यू पर, संसाधन पर सबसे पहला अधिकार माइनॉरिटी का। ये कांग्रेस पार्टी कहती है और हम कहते हैं संसाधन पर पहला अधिकार देश के गरीब का है, आदिवासी का है, दलित का है, पिछड़ा समाज।